नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे Sri Lanka के Hambantota बंदरगाह पर आने वाले चीनी जासूसी पोत के बारे में। Sri Lanka में जारी राजनीतिक और आर्थिक उथल-पुथल के बीच चीन का एक बेहद शक्तिशाली जासूसी जहाज़ Yuan Wang 5 के Hambantota बंदरगाह पर आने की खबर की पुष्टि हो गई है। पहले Sri Lanka ने ऐसे किसी चीनी जहाज़ के Hambantota बंदरगाह पर आने की खबरों को अफवाह बता दिया था। Sri Lanka के रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता कर्नल नलीन हेराथ ने कहा कि जहाज़ 11 से 17 अगस्त तक Hambantota में मुख्य रूप से ईंधन भरने और मेंटेनेंस के लिए रहेगा। कर्नल हेराथ ने कहा कि ऐसे जहाज़ समय-समय पर भारत, चीन, जापान और ऑस्ट्रेलिया जैसे विभिन्न देशों से आते रहते हैं, इसमें कुछ भी असामान्य बात नहीं है। पर सवाल ये है कि Sri Lanka के रक्षा मंत्रालय ने जहाज़ के आगमन से पहले इनकार क्यों किया था? भारत के साथ ये हीला हवाली क्यों? Sri Lanka की प्रमुख तमिल अल्पसंख्यक पार्टी टीएनए ने रविवार 31 जुलाई को कहा कि हिंद महासागर में चीन की उपस्थिति से भारत की सुरक्षा चिंता बढ़ जाएगी और कोलंबो को ऐसा नहीं करना चाहिए। वहीं कोलंबो स्थित belt and road initiative Sri Lanka का मानना है कि Yuan Wang 5 का Hambantota बंदरगाह पर आना Sri Lanka और क्षेत्रीय विकासशील देशों को एक सुनहरा अवसर प्रदान करता है। वे अपने खुद का अंतरिक्ष कार्यक्रम को विकसित करने और कुछ सीखने का इससे मौका प्राप्त करेंगे। Sri Lanka का यह कदम भारतीय हितों के सरासर खिलाफ है। Sri Lanka ने भारत के खिलाफ चीन के साथ गलबहियाँ तब की है जबकि उसे इसी साल लगभग चार अरब डॉलर की मदद भारत ने दी है और चीन चुपचाप Sri Lanka की आर्थिक बदहाली का तमाशा देखने में लगा हुआ था। एहसान फरामोश होने की ये पराकाष्ठा है।
चीन लगातार भारत के खिलाफ खुराफात करने में लगा हुआ है। चीन की रणनीति अपने विरोधियों को छकाने की रहती है। बार बार घुसपैठ करके वो जापान और ताइवान को थकाने और उनका मनोबल तोड़ने में लगा रहता है। चीन का जो जासूसी पोत Yuan Wang 5 है, उसके संबंध में भारत की सुरक्षा संबंधी चिंताएँ बेवजह नहीं है। भारतीय समुद्र क्षेत्र में Yuan Wang 5 के आने से रणनीतिक क्षेत्र में हलचल तो होगी ही। चीन के इस सबसे बड़े जासूसी पोत के मिसाइल और सैटेलाइट ट्रैकिंग सिस्टम की क्षमताओं के बारे में पूरा विश्व जानता है। जासूसी पोत हवा में लगभग 750 किलोमीटर से ज़्यादा लंबाई तक अपनी नज़र रख सकता है। Yuan Wang 5 दक्षिण भारत के लगभग छः बंदरगाहों पर अपनी नज़र बनाए रख सकता है। कई ऊर्जा एवं सामरिक महत्व के प्रतिष्ठान अप्रत्यक्ष रूप से इसकी नज़र में आ सकते हैं। Hambantota बंदरगाह में चीन जो जुड़ा हुआ है, वो उसकी भारत के खिलाफ स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स नीति का ही एक हिस्सा है। जैसे वो चीन अपने विरोधियों को तंग करने के लिए ख़ास तौर पर ताइवान और जापान को थकाने के लिए उनके क्षेत्रों में बार बार घुसपैठ करता रहता है। वही नीति चीन ने पिछले कुछ दिनों से भारत के खिलाफ भी अपना ली है। वो भारत के वायु क्षेत्र की उल्लंघन की कोशिशों में लगा हुआ है। भारत पर दबाव बढ़ाने के लिए अब बड़े ही खतरनाक तरीके से चीन के लड़ाकू विमान लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल तक आ रहे हैं। लद्दाख में डटी भारतीय सेना के रुख और दमखम से चीनी सेना बौखलाई हुई है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के 10 किलोमीटर के दायरे में नो फ्लाई जोन घोषित है। उसके बावजूद भी वो एक बार पिछले दिनों भारत की चौकियों के ऊपर से अपने लड़ाकू विमानों को उड़ा करके लेकर गया।
चीन भारतीय सैनिकों की सक्रियता और मनोबल को भांपने का प्रयास कर रहा है। भारतीय सीमा क्षेत्र में S four hundred missile system की तैनाती के बाद से चीन भारतीय एयर डिफेंस सिस्टम की क्षमताओं को भांपने की कोशिश कर रहा है। वो ये भी देखना चाहता है कि भारतीय एयर डिफेंस सिस्टम का रिस्पांस टाइम क्या है। भारत ने भी चीन के जो लड़ाकू जहाज़ सीमा के आसपास उड़ रहे हैं, उनके उड़ने का क्या पैटर्न है, उसको भारत देख रहा है। और साथ ही साथ भारत ने पिछले दिनों पूर्वी लद्दाख में अत्याधुनिक लड़ाकू विमानों के साथ में एक हवाई अभ्यास करके चीन को मैसेज भी दे दिया है। इस तरह से हम देखते हैं कि चीन का ये जो जासूसी पोत है, ये जो भारतीय सीमा क्षेत्र के में आ रहा है, भारत के एकदम पड़ोस में या कहें कि बैकयार्ड में आ रहा है, वो भारत के लिए एक चुनौती तो खड़ा करता ही है। इसलिए भारत की चिंताएँ गैर वाजिब कतई नहीं है। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल को देखिए, इसे साझा कीजिए और इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जय हिंद।